ये जो अवैध रूप से विदेशी जनपद में रह रहे हैं, इसमें क्या कार्रवाई हो रही है?
प्रदेश में अवैध रूप से आवासित बांग्लादेशी एवं अन्य विदेशी नागरिकों के संबंध में डीजीपी महोदय द्वारा 30 सितंबर को एक विस्तृत सर्कुलर जारी किया गया है और उसी सर्कुलर के क्रम में जनपद में एसपी नॉर्थ जो हैं उनको नोडल ऑफिसर बनाया गया है और एक टीम बना दी गई है जिसमें सीओ एलआईयू और अन्य अधिकारी भी उसमें सम्मिलित किए गए हैं। इस टीम का कार्य यह है कि जनपद में जो अवैध रूप से विदेशी नागरिक, मुख्यतः जो बांग्लादेशी यहाँ रह रहे हैं, उनको चिन्हित करना, शहर के जो आउटर एरिया हैं या इस तरह के अवैध रूप से रह रहे लोग जो बाहुल्य क्षेत्र हैं, उनको चिन्हित करना, इस टीम को यह ज़िम्मेदारी दी गई है। यह भी देखा जाएगा कि क्या इन लोगों के द्वारा अवैध तरीके से डॉक्यूमेंट्स प्रस्तुत करके या अवैध तरीके से डॉक्यूमेंट्स बना लिए गए हैं। यदि ऐसा है तो विधिक कार्रवाई की जाएगी। और कुछ मामलों में जैसा कि अक्सर सुनने में आता है कि अवैध रूप से यहाँ रहने के बाद पासपोर्ट या कुछ इस तरह का अभिलेख, महत्वपूर्ण अभिलेख भी यदि बनाया जाता है तो चिन्हित करके वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। गौरतलब यह है कि यदि कोई व्यक्ति मदद करता है इस तरह के अभिलेख बनाने में तो उसको भी जिम्मेदार ठहराया जाएगा। जो इस तरह के नागरिक यदि कहीं डोमेस्टिक हेल्प के रूप में या लेबर के रूप में या किसी ऑफिस में या किन्हीं पदों पर कार्य कर रहे हैं तो उनसे हम लोगों का अनुरोध है कि वह इसका वेरिफिकेशन करवा लें और जो वेरिफिकेशन की सुविधा है वो ऑनलाइन भी हो सकती है ऐप के माध्यम से, यूपी कॉप ऐप के माध्यम से भी लोग करवा सकते हैं। इतना ही नहीं, यदि कहीं पर किसी भी अवैध रूप से विदेशी नागरिक के रहने की कोई सूचना है तो लखनऊ पुलिस ने जो एंटी क्राइम हेल्पलाइन नंबर जारी किया है seven eight three nine eight six one three one four, उस पर भी लोग सूचित कर सकते हैं, उस पर विधिक कार्रवाई की जाएगी। फ़िलहाल जो आउट आउटर एरियाज़ हैं, बस अड्डे, रेलवे स्टेशन हैं, उस पर हम लोगों ने विस्तृत रूप से इसमें ये कोशिश किया है कि वहाँ पर विशेष नज़र रखें। और यह भी है कि जो जो कोऑर्डिनेशन एजेंसीज इसमें बनाई गई हैं, जैसे बीएसएफ को बनाया गया है जोनल एडीजीज़ के थ्रू कम्युनिकेशन करके उन्हें अवगत कराने के लिए, और इसी तरह जो गृह विभाग का वीज़ा विभाग है उसमें आईजी इंटेलिजेंस जो है उनके थ्रू सूचित करने के लिए, तो एक डेटा कलेक्शन का एक ड्राइव है, इसमें कुछ समय लगेगा, लेकिन सिस्टमेटिकली इस काम को करके इस डेटा को कलेक्ट करके उचित माध्यम से समय अनुसार प्रेषित भी किया जाएगा।